सब में आयम बात ये कहिए कि आपको भगवान की या स्वर्ग नरक जन्नत जो भी है उस चीज की चिंता करने की जरुरत नहीं है आपके हाथ में आपका जीवन है वो जीवन आप कैसा उच्चतम महानतम बनाएंगे इसी बात पर आप जोर दे दो उच्चतम और महानतम जीवन कैसा होता है एक उन्होंने उदारन दिया है कि आप खाना भी खाएंगे तो पके वे फल का भोजन करो जो फल ज्याड ने छोड़ दिया है तो आपके उपर कोई जंजिरे नहीं आएंगी जो फल जो है वो ज्याड कभी वापस नहीं लेता उन्होंने तो छोड़ दिया है व कोई फल का भोजन करो यहां तक भगवान बुद्ध ने कहा है कि आपको इस चीज की चिंता क्या है कि आप मरने के बाद स्वर्ग में जाएंगे नर्क में जाएंगे भगवान के पाद जाएंगे भगवान यहां आएंगे इसकी कोई चिंता ही नहीं आपको आपका जीवन बुद्ध की किताब में मैंने भगवान बुद्ध का नाम ही ने सुना है बुद्ध को जानता हूं मैं बुद्ध को जानता हूं बगवान बुद्ध को नहीं जानता हूं वो आप कहते हैं तो आप अगर गलत कहते हैं तो मैं क्यों मानूं क्योंकि आप अगर बुद्धा की टीचिंग्स पढ़ेंगे बुद्धा की टालिमात पढ़ेंगे बुद्धा ने कभी भगवान का दिकर ही नहीं किया बुद्धा ने कभी भी ईशुर और भगवान का जिकर नहीं कैए क्यूं तो बुद्धि स्कॉलर्स ये कहते है कि इस हिंदुस्तान में इस धर्ती पे इतनी बुद्परस्थी थी कि वो भगवान के बारे में खामोश थे उनने ये भी नहीं कहा के भगवान है और ये भी नहीं कहा के भगवान नहीं है तो आप अगर भुद्धा को भगवान बना दिये तो प्रॉब्लम है भाई साब अन्हें आप भुद्धा की टीचिंग्स को पड़े ही नहीं जिस तरीके से भुद्धा ने भगवान के बारे में जिकर नहीं गर आपने बुद्धा को भगवान बना दिया, उसी तरीके से धर्म में, कई धर्मों में तबदीली आई, चाए वो इसाई धर्मों, बुद्ध धर्मों, चाए वो जुडाइजमों, जिस तरीके से आप कहने लगे, लोग ने अपने मन से कहने लगे, और सही तालिमात को थे, और आप देखते हैं कि धलित लोग और बुद्धिस लोग बुद्धा का बुद्ध बनाया, बुद्धा ने कभी भी ने का मेरा बुद्ध बनाओ, बुद्धा ने कभी भी ने का, यह क्या हो रहा, यह influence और बाके मधब का influence, बाके धर्म का influence आपके उपर है, तो को पहला हग है कि इस दर्ती पे लोट ऑफ शॉरोज ऑन दुस वर्ल यह धर्ती पे कई चीज है जो अस्सोस करने के लाएक है शॉरोज है मुश्किलात है नमबर टू इस धर्ती पे डिजायर है खौईश है नमबर थ्री यह धर्ती से सौरोज को निकाला जा सकता है जब आप को निकालते हैं और नंबर चार अगर खौयश को निकालना है तो एथ फोल्ड पाथ के उपर अमल करो वक्त कम होने के वज़े से पहले थूत को मैं मानता हूं इस धर्ती पे सौरो है दूसरे थूत को भी मानता हूं कि लोगों में खाईश है तीसरा सुत है कि अगर आपको सौ को निकालने का है तो एथ फोल्ड पाथ फॉलो करो तीसरा और चौता थूत कॉंटरिक्ट हो रहा है तीसरे सुत में कहा गया है कि आप खौयश को निकालो और चौता सुत में कहा गया है कि एथ फोल्ड पाथ पे अमल करो अगर आप खायश को निकाल देंगे तो एथ फोल् खुदा ने बगवान के बारे में जिकर नहीं किया क्योंकि उसे डर था कि लोग अब तक तयार नहीं हुए मानने के लिए कि खुदा एक है खुब दान सुस्टिन